नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Sumit Jaiswal, plastic surgeon एवं हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन। आज हम हमारे करे हुए एक हेयर ट्रांसप्लांट पेशेंट के result के बारे में डिस्कस करेंगे। ये मिस्टर शर्मा हैं जिनका एज करीब 28 साल थी। इनमें baldness का एरिया था फ्रंट वाले पार्ट में, जिसमें सामने के दोनों साइड के ट्रायंगल्स खाली थे, बीच का जो फोरलॉक होता है वहाँ पे भी डेंसिटी काफ़ी कम थी। सो हम लोगों ने इसमें FUE technique से हेयर ट्रांसप्लांटेशन करा है, जिसमें सिर के पीछे हिस्से से बालों की जड़ों को निकालकर हम लोग सामने जहाँ खाली एरिया है वहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं और फिर उन ट्रांसप्लांटेड ग्राफ्ट या जड़ों से बाल उगते हैं जो कि नॉर्मल बालों की तरह बड़े होते हैं और कटिंग करा सकते हैं। ये डोनर एरिया है जिसे हम लोग शेव करते हैं और यहाँ से मार्किंग कर रखी कि कहाँ से हेयर निकालना है, और ये जो वो एरिया है जहाँ पर हमें हेयर ग्राफ्ट लगाना है। ये हम बता रहे हैं कि किस तरीके से पंचेस के थ्रू हम लोग इंडिविजुअली एक एक हेयर ग्राफ्ट को निकालते हैं posterior part of the scalp से। जो प्रोसीजर होती है लोकल एनेस्थीसिया में होती है, कोई पेन नहीं होता है, आप पूरे टाइम अवेक रहते हैं, होश में रहते हैं। ये जड़ों को जो निकालने का टेक्निक रहता है इसमें हमें बहुत केयरफुली करना रहता है कि इसका डैमेज ना हो और जो ग्राफ्ट की तरह फिर प्रॉपरली यूज़ हो सकें। इस पेशेंट में हम करीब 3500 ग्राफ्ट के करीब निकालना चाहते हैं और उन्हें फिर फ्रंट वाले एरिया में इंडिविजुअली एक एक ग्राफ्ट को लगाएंगे। ये दोनों साइड के जो एरियाज़ हैं उसमें ट्रांसप्लांट किया जा चुका है। ट्रांसप्लांट करने के बाद जो बाल उगने में, पूरा नॉर्मल ग्रोथ होने में ये 4 महीने बाद का फ़ोटो है, जैसे उसमें 3 से 4 महीने लगते हैं। इनिशियली कुछ बेबी हेयर टाइप के छोटे छोटे बाल आते हैं, फर्स्ट टू सेकंड मंथ में वो फॉल हो जाते हैं। उसके बाद फिर थर्ड टू फोर्थ मंथ से नॉर्मल हेयर उगना शुरू होते हैं। एक बार ये बाल उगते हैं तो परमानेंटली ये हमेशा रहते हैं, क्योंकि हम लोग ये जो ट्रांसप्लांट कर रहे हैं इसमें सिर के पीछे हिस्से के बाल यूज़ कर रहे हैं और जो पीछे हिस्से के बाल हैं वो कभी नहीं गिरते हैं, वो हार्मोन रेजिस्टेंट बाल रहते हैं। सो ये वाले बाल भी हैं जो पर स्थायी रहेंगे। आपकी जो एग्जिस्टिंग बाल है हमारे ट्रांसप्लांट करने के पीछे वाले एरिया में लगे हैं ऑलरेडी, वो भले ही गिर सकते हैं लेकिन ट्रांसप्लांटेड हेयर नहीं गिरते हैं और ये नॉर्मल बालों की तरह बड़े होंगे।